आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे Anglo Norman पीरियड को। तो सबसे पहले हम इस एज का हिस्टोरिकल बैकग्राउंड डिस्कस करते हैं। ये साल है 1066 का, जब बड़े बड़े जहाज़ इंग्लिश चैनल पर हमला करने के लिए निकल पड़ते हैं। और ये दौर था एंग्लो नॉर्मन्स का, और उनके पास एक अपॉर्चुनिटी थी कि वो अपना सिक्का जमाएं। 670 से 1100 तक इंग्लैंड में एंग्लो सैक्सन्स ने राज किया था। अब इनको डिफीट करने के लिए एंग्लो नॉर्मन्स आ गए थे। कहा जाता है कि इंग्लैंड में कल्चरल, सोशल और पॉलिटिकल चेंजेस आई। कहानी को 200 साल पीछे लेकर जाएं तो लुटेरों का एक ट्राइब हुआ करता था जिन्हें वाइकिंग्स कहा जाता है। इंग्लैंड से पहले उन्होंने फ्रांस पर कब्जा किया और फ्रांस के लोग उन्हें नॉर्मन्स कहते थे, क्योंकि ये लोग बेसिकली नॉर्थ के डायरेक्शन से आए हुए थे और ये नॉर्मन्स बड़े बड़े फाइटर हुआ करते थे। चार्ल्स ने इन नॉर्मन्स को कहा था कि तुम चाहे हमसे ज़मीन ले लो, लेकिन तुम हमारे साथ लड़ाइयाँ ना लड़ो, और नॉर्थ का इलाका नॉर्मंडे इनको दे दिया। ये फ्रांस के लोगों में बहुत घुल मिल गए थे। फ्रांस की औरतों के साथ उन्होंने शादियाँ की, उन्होंने क्रिश्चियनिटी को अपनाया और फ्रेंच भी बोलने लग गए।
उन्होंने सब काम किए, मगर एक काम जो उन्होंने नहीं छोड़ा वो था उनकी लड़ाई।
उनमें सबसे बड़ा था नॉर्मंडे का राजा विलियम वन ने यह सोचा कि क्यों ना इंग्लैंड पर कब्ज़ा किया जाए। अब इंग्लैंड में सबसे पावरफुल एरिया वेसेक्स था और उसका राजा गॉडविन्स था। अब नॉर्मन्स फ्रांस से समुंदर के रास्ते हेस्टिंग तक आ पहुँचे और यहाँ पे एक बहुत बड़ी लड़ाई हुई जिसे वार ऑफ हेस्टिंग कहा जाता है, और ये लड़ाई 16 किलोमीटर तक जारी रही। विलियमसन के पास 700 घुड़सवार थे, जबकि गॉडविनसन के पास प्यादा फौज थी। ये अफवाह फैल गई कि गॉडविन्स मारा गया है, लेकिन उसने सबको ये प्रूफ दिखाने के लिए कि नहीं, मैं मारा नहीं गया हूँ बल्कि मैं ज़िंदा हूँ, उसने अपना हेलमेट उतार दिया। बस एक हेलमेट उतारने की देर थी कि पूरी इंग्लिश लिटरेचर ही चेंज हो गई। एक भाई ने गॉडविनसन का सर उतार दिया और विलियमसन ने इंग्लैंड पर मुकम्मल कब्ज़ा कर लिया और आते ही कहा कि अब ओल्ड इंग्लिश नहीं चलेगी, कि अब तुम्हारा राज ख़त्म हुआ। यानी कि उसने इंग्लैंड सोसाइटी का मैप ही उल्टा कर दिया। उस वक्त भाई ने जो ख़ुद को एक नाम दिया था वो था विलियम the conqueror. अब उसने कह दिया कि इंग्लिश लैंग्वेज का जगह नॉर्मन फ्रेंच बोली जाएगी। अब ओल्ड इंग्लिश में नॉर्मन फ्रेंच भी आकर मिक्स हो गई। विलियम ने फ्रांस के साथ अच्छे रिलेशंस बनाए क्योंकि वो फ्रांस से ही आया हुआ था, तो और उसने नॉर्मन फ्रेंच को इंट्रोड्यूस कराया इंग्लैंड में। लेकिन इंग्लिश 200 साल तक मुकम्मल ही सो गई थी, लेकिन जब जागी तो मॉडर्न इंग्लिश हो चुकी थी। French language became the official language of Britain. Twelfth century के एंड में जब इंग्लिश मुकम्मल दब गई तो इंग्लिश के एक पोएट लायमन्स ने एक पोएम लिखी लायमन्स ब्रेड के नाम से, तो इंग्लिश लैंग्वेज फिर से जागी। इस पोएम को क्रॉनिकल इक्विपमेंट भी माना जाता है। इस पोएम को 16,000 लाइनों में लिखा गया।
एंग्लो सैक्सन्स के बाद ये फर्स्ट हिस्टोरियोग्राफी थी। इस पोएम के आने के बाद बहुत वर्क्स लिखे गए, लेकिन पोएम के बाद जो वर्क हुए वो एंग्लो सैक्सन वाली लैंग्वेज नहीं थी, क्योंकि इसमें बहुत चेंजेस आ गए थे। एंग्लो सैक्सन टाइम पीरियड में तो जर्मनिक उसके साथ ऐड हो गई थी, लेकिन अब फ्रेंच यूज़ हो रही थी इंग्लिश के साथ। इस वक्त बाइबल की भी ट्रांसलेशन हो रही थी। और सबसे ज़्यादा नोटेबल थी जॉन वाइक्लिफ की बाइबल। उन्होंने बड़ी कोशिश की कि इंग्लिश को as a literary language use करे। जॉन वाइक्लिफ ने लोलार्ड मूवमेंट को इंस्पायरेशन दी। रोमन चर्च कैथोलिक लोगों को सिखाता था कि क्या सही है और क्या गलत। चाहे चर्च गलत सिखा रहा हो, लोगों को बात मानना पड़ती थी। तो इस चीज़ को लोलार्ड मूवमेंट से रिजेक्ट किया गया। इस टाइम पीरियड के important poets William Langland, Geoffrey Chaucer और पर्ल पोएट थे। विलियम लैंगलैंड का वर्क पियर्स प्लोमेन बहुत फेमस हुआ, जॉफ्री चौसर की कैंटरबरी टेल और पर्ल पोएट की Sir Gawain and Green Knight. Chaucer के पैदा होने से पहले तेरह में हंड्रेड ईयर वार शुरू हो गई थी और चौसर भी बाद में इस वार में शरीक हुआ और फिर कोर्ट में उनकी एंट्री हुई एलिजाबेथ के सर्वेंट बनकर। फिर ये एडवर्ड थर्ड के भी फेवरेट हो गए थे। चौसर के important works Parliament of Fowls, Legend of Good Women, Book of Duchess हैं। और कैंटरबरी तो बहुत बाद में उन्होंने लिखी और इसी वर्क को लिखते लिखते उनकी डेथ भी हो जाती है। चौसर ने अपनी लाइफ में तीन किंग्स का टाइम पीरियड देखा, Edward third, Richard second and Henry fourth. Chaucer को हम मज़ीद अगली वीडियो में भी डिस्कस करने वाले हैं। यहाँ तक था हमारा Anglo Norman पीरियड और इसके बाद रेनासां शुरू हो जाता है। अब अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दें, कमेंट कर दें और शेयर कर दें। Thank you so much.